हाई वच्चो आज हम पढ़ेंगे पढ़मे संख्याओं का निरूपण तो पढ़मे संख्याओं का निरूपण पहले सबसे जाने कि संख्या रेखा क्या होती है संख्या रेखा जैसे कि नाम से हमें समझ में आ रहा है कि रेखा एक रेखा ही है एक लाइन है और इस पर कुछ संख्याओं लिख देने से यह संख्या रेखा बन जाती है जैसे हमने यहां पर लिगा एक, दो, तीन, यह इधर बढ़ाते चले जाए तो यह कहलती है संख्या रेखा अब छुक्ख हमें इहां पर्मे संख्याओं का निरूपण करना है तो पर्मे संख्याओं जैसे कि अभी हमने पढ़ा है कि इन के और इन के बीच में भी भीतर किसे निखाली है इसको जानने के लिए भी हम काम करेंगे तो यहां भी कई प्रकादि मैं जिसे माली जाया को तो क्या करेंगे इसे संख्यार कद्रा अलग से प्रिति रूप बनाएंगे जवे सूनिय और एक के बीच में अब बोलेंगे इस एक सूनिय को चार रेखाऊं के बीच में चार ह्याइक टुकड़े कर देंगी, तैं यह चार भाग है तो हर एक भाग का नाम कितना हो जाएगा पहले भाग का इसा इका दो बटे चार तिसेरे का तीन बटे चार और चौथे का प्राप्त होता है इस प्रकार यह हम जो भी संख्या अगर माली यह पूचता है तो इस पर यह पूचता है किस पर जैसे ही हमारे सवाल करेंगे वैसे ही हम करेंगे और यही हाल इधार भी होता है मान लीजे कोई रखा हुआ है पाँच वटे तीन फिर रखा पस यहां पर एक ज्ञानिय देना है कि कि जब अंस बड़ा हो और हर छोटा हो तो हम उसको पहले तो बोलते हैं विसम भिन ठीक है और विसम भिन को हम को बनाया पड़ता हमें स्रविन तो तीन का इसे भाग दे दिया जाता है तो तीन इंकम तीन बचा दो तो दो उपर चला जाता है और तीन इसका मतलब यह हुआ कि अगर मैं इस संख्या रिखा पर अगर धियान दूब यह कहां पर आएगा तो पार होई जाएगा और अगला जो आ रहा है वो कहां जा रहा है दो बटे तीन यानिकि जो अगला एक से दो वाला जो हिस्सा है जिसके कितने टुकड़ी करने हैं यह नीचे वाली संख्या बताती है कि कितने टुकड़ी करने हैं सो अगर मैंने एक दो टुकड़ा कर दिया तो आई हम देखते हैं कि पृष्णावली कल से प्रिष्णावली 1.2 के सवाल हल करते हैं कि क्या हो सकता है तो लिखे प्रिष्णावली 1.2 यह कह रहे हैं कि निम लिखित संख्यावं को संख्यारेखा पर निरूपित किजिए और यह कुष्चिन एक है संख्यार्यकापर निरूपित करना है जैसे है पहला साथ वटे चार है और एक-एक करके लिते हैं कि संख्यारिखा जैसे हम ने बता यह वार house और यहां पर नहीं हम को उसका मत्ल युद्ध और ले लेते हैं इसाथ व ren कण्वट संख्या हमें पड़ाई था कि कोई भी चीजry नापना है तो हमें इसे एक दो तुकि धनात्मक है तो धनकी तरह भी जाएंगे तो एक दो तीन अब यह साथ वटे चार यह है कि इसको मुझे करता पड़ेगा पाज किसमें मिस्त रुखिन्य में तो यह हो गया साथ वटे चार भाग दीजिए तो चार एकम चार उपर बचेगा तीन नीचे पाए तरफ तो पहले एक देखिए तो यह पूरा पूरा मिल गया मुझे अब दूसरा कहा जा रहा है तीन बटे चार यह अगली संख्या जो होगी एक और दो यह इस हिसे में मिलेगा हमको तीन साही तो क्या करना है इसके बोलना चार टुकड़े करना है तो एक दो तीन साथ बटे चार और चौते को चार बटे चार बोलते हैं और हमें कितना चाहिए एक तो हम पहले से चलके आ गए हैं और तीन और चाहिए तो पहला दूसरा तीसरा हिस्सा यानि इस हिस्से को यहां से लिए अगर मैं यहां तक चलू तो इस हिस्से को मैं करसा सकता हूं साथ पुझा है अब इसी में दूसरा है जदर ये भी देखने जी आ कि इसे पर दूसरा है रेन पांच प्रेशे फिर वही यह रही हमारी संख्या रेखा है यहां पहिं हम सुने लेते हैं कि अभी रिण है तो होजाने कोई देने यहां देना नहीं है तो माली यह पा एक हैं यह लखत गार tatie रेण पर आपश चार नहीं, अब हमें क्या 0य ہے कि उपर छोटा है नीचे बड़ा है तो जब उपर छोटा अंक हो और नीचे बड़ा अंक हो तो इसको हम क्या बोलते हैं उचित भिन्न या सम भिन्न भी कहते हैं सम भिन्न या उचित भिन्न तो इसका मान हमेशा एक से छोटा ही होगा मतलब इन दोनों को भाग दें रड़ तो अरड़ी सुनी की बाएं तरह भी है तो भी इस का माल एक से छोटा होगा तो यह सिदा सिदा किया जा सकता है यह वाला हिस्सा हमको मिल गया है तो इसके क्या करने है हमें? छै तुकड़े करने हैं एधार की और आधार एक दो तीन चार पांच पांच हिससे अगर हमने दीए शै तीन चार बांच श्ट होगे है तीक है अब देखे़ रेको किसकेनेा है अगर लिखना करते गखाई एगा अब डेख लीए कहां पार हो यह रहा है तो यहां से यहां तक दूरे हँए हमारी यह कहला ही रिनक बालज भलते हैं चले जी ये रहा हमारा प्रीशने कर दोजह पर दो बटे 11 पांच बटे 11 और नो बटे 11 पूर संख्या रहे था आपर रूपित पीजे पर नहीं बाद आगई यह रही हमारी संख्या रहे तो देखिए जी बाय तरफ जा रहा है सब रहे माने बाय तरफ जाएगा तो बाय तरफ जाएगा तो हमको क्या करना है जीरो यहां का ले लिगी जिससा इधर को हमारे को प्रेजेंटेशन देना है यहो जाएगी रनात्मा और यह बाय तरह आ रहा है तो चलो सुरू करते हैं और रण 2 रण 5 रण 9 तो चुपकि देखी यह सारी संख्याएं उपर वाली जो अंस इसको बोलते हैं नीचे वाली को हर यह तो पता ही है उपर अंस नीचे हर अंस छोटा है और हर बड़ा है तो यह क्या हो दाता है कुछी जो ही निया संभीन कहते हैं तो हमें 11 टुपड़े चाहिए तो हम बड़ा एक को ही यहां से जो एक छोटा टुपड़े करते थे थोड़ा सा बड़ा दिखा देते हैं कि यह हमें दिखाना है यह इधर आगे बड़ता चला जाएगा और हमें इसी से मतलब है इस वक्त तो य कि 11 हिससे चाहिए तो 11 हिससे यह नहीं कि 10 कट पारें पड़ें हैं हमें 4 शुरू करते हैं यहां से हो गया बीच भी ले लेते हैं फिर यहां से हो गया यह बीच हो गया इसक्रीफ 4 तो 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और यह मां लेते हैं 10 तो यह पूरे हो जाएंगे 11 एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार है ग्यार है क्योड़े होगे अब यह चुकी इधर गया है रहे न तो यह रिन वाला लगाओ और इमका अरिनाम लेख दो सबसे पहले यह होगा सबसे मीरे लगाते होगे यह है यह अ यह और यह अब देखेवी जैए साझए संख्याय लिखी होई है वसको आपको क्या करना है निरू पण कर दे ना तो दो मट्टे ग्या रहा है यहां से यहां तक लेगी रहा है तो यह हमारा संख्या रिखापट निरुपण हो जाएगा एक ही रिखापट चुकि पर उसने एक में ही दिया है एक ही डिवाइड करता है तो तीनों को तीनों एक साथ हम निरुपित कर सकते हैं को कि अपर चलें अब आजाते हैं तीसरे नंबर भीलःशन आपम प्रिसन नमर थीर कह रहा है कि एसी पांच पर्विए संख्याएं लिखिए जो दो से चोटी यह अगर फांच पर्मेसाइट ऐसी पांच परमे संख्याय लिखिए संख्याय लिखिए जो दो से छोटी हों तो देखो यह सिज़े है हमारी रेखा संख्या रेखा और यहां पहीं सूने एक दो एक दो 3 इंधर देखों इसका है रेखी और इस जो चोटी हम इधर से इधर चला है तो आप देखिए जैसे आपको पता है कितNO अब यहां से नीचे चलनार चुरू करें तो एक दसमलो एक दो तीन चार पांच शह एक दसमलो नौ तक तो यहां भी लिख सकते हैं और या ती देड़ लेने चाहिए इधर कुछ कोई भी संख्या या तो आप सीधे-सीधे दो से चोटी एक दो तीन चार पांच यह तो भी काम चल जाएगा या भिन्य के रूप मेंभी लिखना है तो उसे रूप में भी लिख सकते हैं है जैसां भी संख्या जाएगा और कम करना है तो इसमें रिण लगा दीजिए कुछ भी लगा दीजिए यानि इसके पीछे की इती भी संख्या है आपको चाहिए वो लगा दीजिए वो सब की सब छोटी हो जाएंगी अपने आप इसके आगे सफ्क्या हिठा मतलिकिए कि इसन शोटउर कोई यह हलाकि सामने लिखे हुए इनको चर सकते हैं बटे में पीपर सकते हैं दसम्लों में बहुत सकते हैं जैसा हिश्या हो जे लगा सकते हां तो यह होजाता है हमारा थीसरा खक्त अब कार्या दो बटे पाँच और एद बटे दो के मध्य दस पर में संख्याएं लिखी अब जैसे कि पहले से हम आपको पता है कि दो संक्याओं के मद्य अनद संक्याएं हो सकती हैं तो अब इसको ग्याप करने के क्या तरीक है जड़ा देखते हैं तो यह है जाएगा रण दो बटे पाँच और यहाला है की जजयारे कि इसको गयट करने एक कहा तरीका है अगर मैं सिखते हैं अगे बढ़ें लिए अभी सबसे सामान्य और आसान तरीका सीखते हैं इनका जो हर है, इसमें हर में है 5, इसके हर में है 2, इन दोनों को क्या करना है, हमको पहले बराबर कर लेना, हर मतलब सम्तल हो जाएंगी, तो हमें समर्जी भायाएगा कि तना variation करना है आंगे फीशे, तो दिए इधर है 2 बटे 5, इधर 1 बटे 2, इसका हर कैसे समान होगा, इसक दोनों के हर समाल हो जाएंगे और यह क्यों क्यों कि इसको काट देने से इस पर फर्क नहीं पड़ेगा इसलिए हम ऐसे समाल संख्या का गुणा कर सकते हैं तो यह हो जाएगा रण चार और यह हो जाएगा पान्धूनी 10 और है और 5 इकम पान्धूनी 10 अब यह रण चार और 5 आ गया है तो अगर आप ऐसे देखें तो आभी हमको कितने चाहिए 10 तो 10 के बीच में कैसे ग्याद करने के कैसे पढ़ता चरेगा तो एक काम कर लेते हैं कि पहले अगर अगर ध्यान से देखें तो यह जएगी हमारी संख्या रेका और यहां पर है सूर ने अगर इस संख्या को निकालना चाहें तो कहां पर आ रहे हैं एक दो तीन चार पांच यहां रहे हैं और एक दो तीन चार रहन के यहां पर तो गिनके अगर इस हिजाब से लें तो इसको क्या करना है एक और तरीका में बताता हूं कि इसको दस के उसमें भाग रहा कि किसी भी परियाद संख्याय मिल सकती हूं तो चारती आहीं बारह एंधे के और दस तैंग ऐसे और पान तीयाएं पंदरह और दस तीजेकल देखिए अब रहा और पंदरह पंदरह के बीच में देखिए यहां के काजी लबागा हो गया है तो वारां से हमको कितुनी मिल जाएंगी जितने दस तो मिली जाएंगी देखिए तो यहां पर आजाएगा अब इसको लिफनेगर क्या तरीका है रिन 12 बटे 30 यह तो हमारी पहली वाली संख्या डबा हो गई यह वाली कौन सी संख्या है यह वही है जो इससे मिली थी और यह 15 बटे 30 कौन सी है जो इससे मिली यह तुले भी कह सकते हैं इसको कि इसे से प्राप्त किया है और उनके वीजुआ हमको दस चाहिए जाए तो जाए है अब बढ़ते क्रम में ले लिए जी जाहिए बढ़ते क्रमम में यह आप यूपर निरुआ है तो बढ़ते क्रम में लेंगे तो रिन 12 इनके इस तरफ क्या जाएगा 11 बटे 30 10 10 यह रहाए रहा सर्में 10 फटे 30 नोब टे 30 एर आठ बटे 30 एर साथ बटे 30 सब्सक्राइब तिश, एक दो थीठान पांच सब्सक्राइब गज़ा अगते हैं और आसान बनाना हो तो इसमें 10 का गुणा कर दीजे तो बहुत सारी संख्याय मिल दाएंगी जितनी पूछे उतनी भर दीजे इस तरह यह हमारा प्रस नमबर चार होता है तो यह हमारी जो दस संख्याय है जो हमको मांगी गई कि वह ऐसे लिख सकते हैं अब आगे भी बढ़ा अब लेते हैं पांचमा नमबर पांचमा नमबर क्या है कि तो दो बटे तीन और चार बटे पांच इसमें पांच चाहिए हमको तो चले लो पांच बना दे में तो इसको आधार दोनों को हरको एक ज़्यसा बना देते हैं तो यह बन गया दो बटे 3 में पांच का उपर निची गुणा कर दी जिए गल्याओं ऑर इसमें इस तिन का तो चार बटे पांच बुनें तीन बटे तीन ठीक तो यह बन गया पांच दो नी-दस पांटियें पं सबसे बढ़िया तरीका होता है दस का गुणा कर दीजिए समसंख्या में और असा नहीं हो सकती जो आपकी चाओ वह भी कर सकते हैं कि अगर मुझे 3 ही जाएं को तिन का गुणा कर दीजिए कोई दिक्कत दोनों में जो भी कर्ये दोनों में बरावर करें तो मैंने करना है 10 बड़े 15 में से इन तीन में 3 को घट रही हैं कि दस के वीचे ग्यारह और बारह एक है इसमें जो है है मैं और सबसे बढ़िया आसान तरीका है दसका सब गुणा कर दो तो जितनी मांगे उतनी भर जाएंगे अपने आप यह सबसे बढ़िया सबसे कुछ ना बने डसका मुणा कर दो पर निजे तो बहुत सारी मिल जाती एक साथ तो दस दाहम सो हो गई और पंद्रा दाहम एक सोपचास और बारा दाहम 120 और पंद्रा दाहम अगर लिखना चाहे तब इस भासा में ना लिखें यहां पर हम इसको दो बटे तीन ही ली सकते हैं और मुझको चाहिए कितनी पाच तो इसको 101 के आगे इदर तो इदर बढ़ा रहा है से बढ़ा दो 101 बटे 150 102 बटे 150 103 बटे 150 104 बटे 150 इतने हो गए एक दो दीन चाहर और 105 बटे 150 और यह कुन सा था ये था 4 बटे 5 ये था 4 बटे 5 यह निरे डबे में 50 आइं ये 5 आउब 20 तक है 19 तक आप कोई भी भर सकते हैं ये आपके उपर ने रहे तो ये तुल्य भीन इसका था और ये तुल्य भीन इसका था तो ये इस तरह हमारा यह सवाल इसका हुआ पांचने का पहले का और इसका दूसरा भी ले लिए तो इसका दूसरा ले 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 लिए इसका दूसरा तीन बटे तो 3 और 5 बटे 3 शुरू करते हैं तो दूसरी और इसको ले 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 लिए पांचा दूसरा और अधादो आधार बार करते हैं उसके बार दिखा लाता है कहां इसाथ तो यह पाज बटे तीन में इसका दो का उपर नीचे गुणा कर दिया तो देखी क्या बन गया तो यह बन गया तीन तिरकाई नौ और तीन दोनी छे और इधर क्या बना पांद दोनी दस तीन दोनी छे दिखिए रण नौ और दस यह समय कुछ करने की ज़रोतीनी पहले से भारी हुई है बहुत सारी देखिए कैसे कि रिन नौ बाएं तरफ जा रहा है और रिन दस दाहिने तरफ जा रहा है तो वसे बहुत सारी संख्याय भर गई है ठीक है ना यह सूनने के एक इस तरफ जा रहा है यह किस तरफ पसूनने के इस तरफ जा रहा है अगर ध्यान से देखें तो गर नौ बटे चे कहां आ रहा आगर पारख पर दगाए यहां पर नोव वट्टे छह और यहां पर आधार रही तो आगर अब कर दो चैय एकप्शे और एक बट्टे दो यह हो गया जो तीन बट्टे दो पारी तिन की तर जा यहां से निकाल लिए और यह किदर जा रहे है तीन यह तम तीन दो बटे पाइट देखें यह एक और यह तो यह यहां कहां जा रहा है एक के आगे दो बटे टीन यहां पर इसके बीचे भरनी है यानि कि नौव बटेज यह कहाँ आएगा यहां पर एक और आधा यहां पर इसको हम नौव बटेज यहां रिन तीम बटेज दो लिख सकते हैं इसको और इधर पाल बटे तीम यहां करी आएगा कितना एक सही दो बटे तीम का हिस्सा बना अब देखिए इसके इसके बीच की ही तो संख्याए हैं तो मैं इसको क्या लिख से दूँँ नौ के बाद इधर क्या जाएगा यह इस तरह बढ़ें तो धराकां की तरह बढ़ेंगे तो रिणन नौ यहां पार मैं लिख नेता हूं बढ़ें यह तो पहला होगा अब इसके अंदर की हमाएं पांच बटे भरने हैं और इधर है पांच बटे तीन है चलो इसी को बढ़ा दो तो रिणन नौ बटेच्छे के बाद इसको लेग लेंगे रिण हाट वटेच्छे रिण साथ वटेच्छे रिण छे वटेच्छे पांच बटेच्छे रिणन चार बटेच्छे बस इधर से इधर बढ़ेंगे तो भी आ जाएंगे जो आपकी पांच पूंच रहा तो उन्हें पांच बढ़ा दिया और इस तरह ही हमाना परिमेशंख्या पांच निकारी जा सकती है और यहां में प्रदर्शन भी देख सकत यह करने ही जरूत नहीं है हमें को लिए भारमाद है ठीक है अगे है कि तीसरा थे रहे हैं एक बटे चार और एक बटे दो चलो एक बटे दो बनाओ ज़ी बनाओ एक बटे चार आधार बराबर कर देख सकते हैं और चार दो नी आठ और चार एक दण 4 और चार दो नी आठ पांच यह आधार एक है तो देखने में तो अभी समझ में नहीं आरा तो एक काम करें इसमें दस मैंने बताया कि सबसे आसान तरीका है दस का उपर नीचे गुणा कर दीजी दोनों में तो ज़्यादा दिक्कत ही नहीं आएगी दो बटे आठ में उपर नीचे जितना कहें उतना दोने लिए आराम से भाज जाएंगी बहुत सारी भाज जाएंगी प्रित अब आख में ऊपर नीचे दस का वैर में गुड़ा कर देते हैं तो दस क dice मतरामें विश है और चर यह जो है कि ईसकी तुल्य भी मुई है इसकी ह ear षत है और इसको लिख दीजिए एक बटे दो यह हो गया अब इनके बीच की बाद यह यह अपकर यह हो गया तो इसके बीच के बाद क्या आएगा इदर इस तरह बढ़ना 40 की तरह हमें इसको यह धियान राखना 20 और 40 इसकी तरह पढ़ना है तो 20 के वे बाद में जाएगे 21 बटे 80, 22 बटे 80, बीच बीच की भी ले सकते हैं, आप क्रम से बढ़ा है, बटर रहे हैं, 23 बटे 80, 24 बटे 80, 25 बटे 80, हमें 5 चाहिए ते 50 बटे, जितना चाहिए वो 40 तक आप पढ़ते जाएंगे, वो परमेर सं देते हैं, प्रश्ण नमबर 6, रिन दो से बड़ी, चट्वा कह रहा है, रिन दो से बड़ी, पाच परमे संख्याएं, लिखे, चली, अच्तो बहुत आएसान तरीका, ये रहा हमारा संख्या रिखा और अगेर हम ध्यान से देखने रिन दो, तो यहां कहा है, मालिगी में सुने रिन की तरफ जा रहा है, तो ये लेगे 1, ये हो गया 2, ये हो गया 3, ये रिपाएं तरफ जा रिन रिन की हो गया, इससे बड़ी पांच लेनी है, चलिए धर्धियान से लेखिए तो पूरा जा रहा है, रिड़ दों के बाद कोई भी ले लीजिए धर, चाहे तो ऐसे ही एक, दो, तीम, चार, आप, इन संख्याओं को भी उतार दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है, भिन्नवाली संख्या बना इसका मतलग यह हुआ कि इधर आने वाली कुछ भी संख्या है, यहां पर अगर देखेंगे, यह भी तो क्या होगा, जिदनी हिस्से करें, इसके चार, पांच टुपड़े भी अगर करतें, यहां वाले भी, तो कितने हो जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच ट को रिन लगा लिए, इधरी वाली लिख लिए, या इधर जो द्रजर आते हो, कुछ भी जो भी इच्छा हो लिख लिए, तो अगर मैं बहुत आसान भासा में काने, ज्यादा दिमाग अगर करने की, और भी आसान थारी कि यह जो लिखे हुए हैं, इनी को लिख लिए, यह आपके उपर बहुत सारा वेरियेशन है, जैसा बन जाए है, वैसा बना दिये, सब सही बना जाता है, ठीक है, चलिए, अब अगला है, साथवा नमबर, साथवा नमबर कह रहा है, तीन बटे पाँच और तीन बटे चार, तीन बटे पाँच और तीन बटे चार के बीच में, दस परिमें संख्याइं लिखिए, यह हमारा चलिए, जैसे विकिया बिल्कुल बस ही कर रहे ना है, तो यह रहा, निलू पड़ तो नहीं, कुछ सहर नहीं, के बिल्कुल संख्याइं निकालना है, तो यह हमारा तीन बटे पाँच और तीन बटे चार, ठीक है, तो क्या करें, इधर पांच, इधर चार, उपर नीचे यहीं परसी सुरू कर देते हैं, चुपिए हमारे पास भी आगया है, यह लिजी उपर, चार कर गुणा कर दीजे, इधर कर दीजे, पांच कर, तो यह इसके अधार बराबर हो जाएं, यह हर बराबर हो जाएं, तो हम लिखेंगे, चार त्याइं, बारष और पांच व की बीज, और पांच त्याइं, पंद्रह और चार पंचे बीज दिखी, यह किसमें बदल गया, बारह और पंद्रह में, हमको चाहिए कितनी, दस, तो आप सबसे आसान तरीका, दस का गुणा करना होता है, और बीच की चाहिए, तो तो सबसे बड़ी आजम्जटी खता हो जाता है तो यह हो जाएगा बारह बटे 20 में उपर नीचे 10 का गुणा कर दीजी जितनी सह है उतनी भार जाएंगे और पंदरह बटे 20 है इसमें भी 10 का गुणा कर दीजी क्योंकि किसी भी संख्या सवाल संख्या का उपर नीचे गुणा करने से कोई अंतर तो परता नहीं है तो यह बन जाएगा बारह बटे 10 अथाथ 120 और 20 दहं 220 दो सो और 15 दहं 150 और 20 दहं 200 अब देखेजिए यहां से 220 से 150 चलेंगे तो हमारे को 30 का गयाप है यानि कि इन दोनों को छोड़ दे तब भी 28 संख्या भर जाएंगे हमारी तो हमको चाहिए 10 बर्दों के रिकत है अब यह किसका तुल्य भी न बना है यह 3 वटे 5 का यह बना किसका यह इसका बना और हमें क्या चाहिए इनके बीच में तो और यह किसका बना है 3 वटे 4 यह हो गया 3 वटे 4 और बीच के संख्याएं के लिए यह हिसाब किताब बने इसके आगे यह नहीं लिखना क्योंगि यह तो यह इमान है इसके आगे हो जाएगा 121 वटे 200, 122 वटे 200, 123 वटे 200, 124 वटे 200, 125 वटे 200, 126 वटे 200 सिखते हो गए दस पर में संक्या हो गई इस प्रकारी हमारी प्रश्णावली समात होती है जो दें आंके प्रश्णावली कि देने वाले